तो उत्तर प्रदेश में BJP बासठ से गिरकर 33 पर आ गई है। सहयोगियों के साथ 36 सीटें हैं, लेकिन 44 सीटें BJP के खिलाफ हैं। तो उत्तर प्रदेश में ऐसा क्या हुआ कि BJP इस हाल में पहुँच गई? चर्चा कई बातों की रही। पहले समझ लेते हैं कि आखिर हुआ क्या है। दरअसल हुआ ये कि अखिलेश का पीडीए चल निकला। पीडीए चलने का मतलब यह हुआ कि जो BJP का कोर वोट बैंक बन चुका था पिछले दो चुनाव से, जिसने BJP को झोली भर के वोट दिया था, वो था गैर यादव ओबीसी और गैर गैर जाटव दलित। लेकिन इस बार इस बार ओबीसी की ये तमाम जातियाँ और इसका एक बहुत बड़ा चंक BJP से निकलकर सीधे इंडिया गठबंधन के पास चला गया, जिसमें कुर्मी, कुशवाहा, शाक्य, मौर्य और साथ-साथ दलितों में भी देखें तो पासी, जो गैर जाटो बिरादरी है, वो एक बड़ी बिरादरी है तादाद के लिहाज से, वो भी शिफ्ट हुई। जो ईबीसी कही जाती है, यानी कि और अति पिछड़ी जातियों में जो आते हैं, निषाद, जो BJP का पक्का वोट बैंक बन चुका था, उसमें बड़ी सेंध लगी। आप इस बात से अंदाजा लगाइए कि जो BJP के पास ओबीसी के बड़े-बड़े चेहरे थे, वो खुद चुनाव में मुँह की खा बैठे। संजय निषाद, उनका बेटा प्रवीण निषाद BJP के टिकट पर चुनाव हार गया। ओम प्रकाश राजभर, राजभरों के सबसे बड़े नेता, और उनका बेटा अरविंद राजभर घोसी से चुनाव हार गए। BJP ने जितने पिछड़े उम्मीदवार उतारे और समाजवादी पार्टी और कांग्रेस ने जितने पिछड़े उम्मीदवार उतारे, उसमें समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का स्ट्राइक रेट 80 से भी ज्यादा है। कांग्रेस ने, आ, समाजवादी पार्टी ने चुन चुनकर उन जगहों पर आ, कुर्मी, शाक्य और कुशवाहा उम्मीदवार उतारे जो कभी BJP का गढ़ था, और 10 कुर्मी उम्मीदवार अकेले समाजवादी पार्टी ने उतारा। शाक्य, कुशवाहा इन उम्मीदवारों को जगह दी और उसमें से ज्यादातर जीत करके आए। अयोध्या जो कि हिंदुत्व की BJP की प्रयोगशाला थी, वहाँ पर समाजवादी पार्टी ने जो नया प्रयोग किया, अयोध्या यानी कि फैजाबाद के वो तमाम इलाके जहाँ पासी बिरादरी की तादाद सबसे ज्यादा है, अखिलेश यादव ने वहाँ सामान्य सीट पर पासी चेहरे को उतारा, अपने पुराने चेहरे को। और पूरे अगर आप अवध के इलाके को देख लें और अवध से लेकर प्रयागराज तक के इलाके तक चले जाएँ, तो जो तमाम बड़े दलितों में पासी चेहरे थे, अखिलेश यादव के साथ सब के सब बने रहे और सभी चुनाव जीते। अवधेश प्रसाद अयोध्या से यानी कि फैजाबाद से चुनाव जीते, आर के चौधरी मोहनलालगंज से चुनाव जीते। और इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो कौशाम्बी से भी बड़ा पासी चेहरा चुनाव जीता। तो कुल मिलाकर के ओबीसी और दलितों का जो वोट BJP का कभी हुआ करता था वो लगभग शिफ्ट कर गया और ये हार की एक बड़ी वजह रही। लोगों को हिंदुत्व के ऊपर रोजगार का मुद्दा, लोगों के लिए हिंदुत्व के ऊपर संविधान का मुद्दा, आरक्षण बदलने का जो नैरेटिव चला था वो मुद्दा, पेपर लीक का मुद्दा, ये तमाम मुद्दे हावी रहे। और हारने की जो वजह है उसके पीछे का जो नैरेटिव बना दरअसल वो इन्हीं मुद्दों ने बनाया। ग्राउंड स्वेल आप इस, इस अंदाज, इस बात से उसका अंदाजा लगाइए कि प्रधानमंत्री के, के क्षेत्र में प्रधानमंत्री की जो लीड थी वो पौने पांच लाख से घटकर डेढ़ लाख रह गई। राजनाथ सिंह की लीड साढ़े तीन लाख से घटकर सवा लाख के आसपास पहुंच गई। इस बात का अंदाजा इसी बात से लगता है कि किस तरीके से एक माहौल BJP के खिलाफ बन चुका था। हालांकि BJP बहुत हद तक इसे रोकने में कामयाब रही, तब जाकर के वो आज लगभग बराबर बराबर की सीटों पर मौजूद है। हालांकि अभी भी बराबर नहीं है, BJP नीचे है, लेकिन उत्तर प्रदेश ने एक तरीके से राह दिखा दी कि BJP को भी हराया जा सकता है। और अब हम आपको बताते हैं अखिलेश यादव की भूमिका। दरअसल अखिलेश यादव इस पूरे चुनाव में मैन ऑफ द मैच बनकर उभरे हैं। मैन ऑफ द मैच इसलिए क्योंकि अगर BJP को किसी ने बहुमत पाने से रोका है तो उसमें सबसे बड़ा नाम अखिलेश यादव का है। हालांकि इस बार BJP की को उम्मीद बंगाल से भी थी और, और ममता बनर्जी भी वहां डटकर लड़ी, लेकिन कहा यह जा रहा था, यहां तक कि जो समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के भी लोग थे वो अपने लिए 40 से ज्यादा सीटें नहीं मान रहे थे, और जीती कितनी अगर देखेंगे तो 44। यानी कि वो एक, एक ग्राउंड स्वेल था, एक लहर थी जिसे शायद अ, सपा के लोग भी या फिर इंडिया अलायंस के लोग भी उस तरीके से नहीं पकड़ पाए। लेकिन जिस तरह की भीड़, जिस तरह की रैलियां हुई, उसने ये बता दिया था कि इस बार कुछ मुद्दों पर BJP के खिलाफ जबरदस्त नाराजगी है। BJP हालांकि इसे लास्ट तक नकारती रही, उसे लगता था कि उसका अपना जो वोट बैंक है वो नहीं टूटेगा, लाभार्थियों का जो एक बड़ा तबका उसके साथ है वो हर हाल में खड़ा रहेगा, महिलाओं का वोट उसे ही मिलेगा। लेकिन इस बार युवाओं की नाराजगी, जो यूथ अनरेस्ट है, उसने भी बड़ी भूमिका निभाई। और यूथ अनरेस्ट इसलिए क्योंकि ये सभी बिरादरियों में मौजूद रहा।
इस बार BJP को सचमुच गंभीर मंथन करना पड़ेगा, क्योंकि अब आने वाले ढाई तीन सालों में उत्तर प्रदेश के भी चुनाव होंगे और अगर यही हाल रहा और पीडीए का इस फॉर्मूले की काट BJP ने नहीं निकाली तो 2027 में उसे भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है। क्या BJP इसका कोई सबक लेगी, ये देखना होगा। लेकिन इस चुनाव ने यह जता दिया है कि उत्तर प्रदेश अब BJP के लिए उस तरीके से अश्वमेध का घोड़ा नहीं रहा जो वो पिछले 10 सालों से मानती रही है।